welcome back to measure of central tendency जे मीन ना एक्जाम्पल्स तम्हें एक्सरसाइज ना केल्कुएट करया आसे आना आपड़ करया ना पची निक्स्ट एक्जाम्पल आवे छे जे मां फ्रिक्वेंसी आपे ली छे अब्जर्वेशन छे अब्जर्वेशन ना डेटा स्मॉला बहु छे चे कंपार टु द प्रिविए वन जे जे तापे लाचे जे स्मॉल छे एक्ले आपड़ जे एक्वेशन यूस करता मीन फाइंद करवा माटे सिग्मा एफ इंटो एक्स दिवाइद बाइ एन यूस करी सा का से ओकी बट दे थिंग इस दाट के अहीं या बे फ्रिक्वेंसी मिसिंग छे एक्स आने यूस प्रिक्वेंसी चे नहीं पर बनने नू एडिशन करो तो 24 था इचे एंद दे मीन इस 3.62 इचले के अपर ने मीन आपेला छे 3.62 मिन कहीं दे दो छे आपर ने find the value of x and y एकले के जह अन्यान फ्रिक्वेंसी चे यह आपड़े फाइंड करवानी चे तो आपड़े पासे जेतली वस्तू छे एना उपर थी आपड़े पेला equation केल्कुलेट कर आमाटे f अने x नो मॉल्टिप्लिकेशन जो इस है तो f अने x लाई है x इंटु 1 एकले x 14 इंटु 2 54 96 100 6 इंटु y एकले 6y ओके आनों आप्र सिग्मा एफ लई लई है तो सिग्मा एफ लेवा माटे एकले के टोटल एंड लेवा माटे बद्दा नों टोटल था से अवे x ने y तो आपड़े पासे छे नहीं that's okay यहां उला कुछ x plus y plus rest of the numbers नू टोटल करवानू छे तो बाकी ना जे नंबर छे एनू जो आपड़े टोटल करिये तो थाई छे 76 76 okay एटले के आपड़ा जे n छे अथ्वा तो सिग्मा एफ छे ए आविर्दम ओड़े छे x plus y plus 76 okay but we have something additional so x plus y आपड़ने आपड़े लू छे यह लाकू छों x plus y equals to 24 तो सिग्मा एफ मा एक्स प्लस वाई छे त्याउं 24 मुकी दाऊं प्लस 76 आपड़े टोटल थाई चे आथ्या 100 एटले के सिग्मा एफ मढ़ी गया आपड़ने ओके fx ए आपड़े यह करे ला छे एनू आपड़े सिग्मा लेवानू छे टोटल लेवानू छे जो आनू टोटल लेए तो x x is it is plus 6y लखी नाखिये plus जो आटलो टोटल करिये तो ए टोटल आपड़ो थाई चे लेट मी डू दाट इस 278 278 अटली बस तो आपड़े पासे चे आपड़े एक्वेशन लखिये अगें x-bar is equal to sigma fx divided by n तो x बारा पेला चे दाट इस 3.62 is equal to sigma fx ए या चे x plus 6y plus 278 divided by n number of observations 100 थाई चे या लखिया 100 ने उपर लई जाहिए cross multiplication 3.62 into 100 करिये अटले पॉइंट निकड़ी जासे 362 अन्याप अहिया लई जाहिए numbers में एकले minus 278 था से is equal to x plus 6y ओकी हावे तो जे काई बन छे अन्याप आजू लई जाहिए x plus 6y अन्याप बनने नोडिफ्रेंस करी लई है तो डिफ्रेंस था से 4, 8, 84, right 84 difference हावे चे 6, sorry x plus 6y is equal to 84, okay बिजु एक equation आपड़ी पासे चे, x plus y is equal to 12, sorry 24, right x plus y is equal to 24, here it is, okay हावे अब बेक्वेशन मल्या, now we know, बेक्वेशन आपेला होई तो अन्न बेवेबल एक्वेशन आपेला होई तो अन्न बेवेबल एक्वेशन आपेला होई तो तो उन्हों लखी सको equation 1 minus equation 2 करिया तो, like this i equation 1 not 2, बद्दा ने साइन चेंज था जासे, x minus x 0, 6y minus y that is 5y, 84 मा की 24, रिमूव था एक्ले 60, तो y is equal to 60 divided by 5, that is equal to 12, y equals to 12, जो y 12 आपता होई तो x के तले आपे, so putting the value of y is equal to 12, in any of the equation, कोई पन एक equation मा y नी value 12 मूखिये चिये, से फर्स्ट equation मा उलखो चू, x plus 6 into 12 is equal to 84, तो आभी multiply थाजी छे, 72 is equal to 84, 72 ने सामे जवादाई ये, तो 84 minus 72, that is 12, तो x पन 12 आवे चे, and of course x plus y, जो 24 होई, तो जो y 12 होई, तो of course x पन 12 होई ना, so this is how we can calculate the missing frequency, जे बनने frequency नो total आपे लो होतो हो, ये total उपर थी आपड़े आखी total frequency, number of observations केलकुलेट करिया, fx माँ एक equation आउथ तू, ए equation में आपड़े as it is राखेलू, ए माथी जे answer आवे चे, एनो equation 1, आने आपेलो जे equation 2, बनने उपर थी आपड़े x ने y, बनने unknown variable, और we can say, बनने unknown frequencies find करिया, thank you.